यो तो पूरे यूबी में समय बेहर कड़ा चुनावी संघर्ष देखने को मिल रहा है लेकिन बल्रामपुर की तुलसेपुर सीट पर सियासत का कुछ अलग ही खेल देखने को मिला है दरसल स्पी के तिकट पर तुलसेपुर सीट से चुनाव की तैयारी करने वाली जेबा को एलवक्त पर निर्दलियर ही इस सीट से उतरना पड़ा है जेबा दुसीबार सीट से अपनी किसमें अदाज मारे है तो सिपर उदानसवा सीट से वो 2017 में कॉंग्रिस के टिकट पर चुनावी मैदान में उतरी ही बीजेपी से कैलाश नाच्छुकला ने कॉंग्रिस में चुनावी मैदान में उतरी जेबार रजवान को 18,000 से भी जादा वोटों से हराया था ऐसे में अब हर तुर तरफ यही बाते हो रही है कि क्या इस बार भी मुकामलाद जेबा और कैलाश के बीच में ही है या फिर एसपी के मसुद खान भी इस रेस में है आपको बता दे कि मसुद खान को एसपी ने इस सीट से उता रहा है लेकिन अब देखने वाले बात यही होगी कि क्या उनके फक्ष में महौल बन पाता है तो उसी पुर्षीट पर मद्दान 3 मार्च को होने वारा है ऐसे सभी प्रत्याशी मद्दाताओं को लुभाने में लगे हैं अब देखना होगा कि 10 मार्च को जब मत गरना होगी तो जीब किस प्रत्याशी को मिलती है